हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? चलिए आज बनाएँगे आलू के चिप्स। जो आलू के चिप्स परफेक्ट एकदम बनकर तैयार होगी, एकदम सॉफ्ट बनी है, देखिए। चलिए आलू के चिप्स बना लेते हैं। आलू के चिप्स बनाने के लिए चार किलो आलू लिए हैं। एक बर्तन में पानी डाल देंगे। आलू को जब छीलेंगे तो डायरेक्ट पानी में ही डालेंगे। देखिए इस तरीके से आलू को छील लें। आलू को छील कर डायरेक्ट पानी में ही डालें तो आलू काला नहीं पड़ेगा और चिप्स भी सफ़ेद सफ़ेद बनकर तैयार होगी। चिप्स तो आप कई बार बनाए होंगे फ्रेंड, लेकिन इस तरीके का बना है कि नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको पहले ही दिखाई हूँ, बहुत ही सॉफ्ट चिप्स बनकर तैयार होती है इस तरीके से बनाते हैं तो। देखिए सारे आलू को छील लिए हैं। छीलने के बाद भी एक पानी से और धोएँगे आलू को। पानी एकदम सफ़ेद होनी चाहिए। इस तरीके से अगर चिप्स बनाएँगे तो आपकी सफ़ेद चिप्स बनकर तैयार होगी। उसी बर्तन में फिर से पानी डालेंगे चिप्स काटने के लिए। चिप्स को भी पानी में ही काटेंगे। देखिए चिप्स काटने वाली मशीन ले लिए हैं और इस तरीके से आलू को काट लेंगे। आलू को जल्द जल्द नहीं काटें, न तो हाथ काटने की डर रहती है। धीरे धीरे ही संभल कर काटें। सारे आलू को इसी तरीके से काट लेंगे। अगर हमारी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए फ्रेंड तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर भी करिएगा। चिप्स कटर से ही डिज़ाइन वाला भी चिप्स बना सकते हैं। पहले इस तरीके से काट कर बता देती हूँ, फिर डिज़ाइन वाले भी बताऊँगी। चिप्स काटने के लिए थोड़ा सा बड़ा ही आलू लें। इस तरीके से आलू को खड़ा ही रखें। इस तरीके से काटेंगे तो लंबे लंबे बड़े बड़े पीसेस में कटेंगे चिप्स। देखिए कितने बड़े बड़े आलू के चिप्स लग रहा है। देखिए एक फिटकारी का टुकड़ा ले लिए हैं। आधा मिनट के लिए इसमें पानी में ही छोड़ देंगे। फिटकरी डालने से चिप्स सफ़ेद सफ़ेद बनती है और सॉफ्ट भी बनती है। एक बार फिटकरी डालकर इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, देखिएगा कि सफ़ेद बनती है कि नहीं। हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अभी तो चिप्स बनाने का दिन ही है। अगर आप फिटकरी डाल के बनाते हैं चिप्स तो कमेंट में बताइएगा। और फिटकरी को निकाल लेंगे, आधा मिनट हो गई है। साथ देखिए सारे चिप्स हमारी कट गई है। चिप्स को एक बार और पानी से धोएँगे। मेरी मम्मी हमेशा इसी तरीके से चिप्स बनाती है फ्रेंड, इसीलिए मैं इसी तरीके से हमेशा चिप्स बनाती हूँ। इस तरीके से चिप्स बनाने से खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। अब देखिए एक बड़ा सा तपेली लेंगे, उसमें थोड़ा सा फिटकरी को घुमा देंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और पानी को गर्म कर देंगे। पानी जब उबल जाएगी तो चिप्स डालेंगे। देखिए इस तरीके से डिज़ाइन वाली भी चिप्स काटी हूँ, उसी में डिज़ाइन वाली भी बनी रहती है। डिज़ाइन वाला थोड़ा सा ही काटे हैं। देखिए हमारी पानी उबल गई है और उसमें चिप्स को डाल देंगे।
चिप्स को इस तरीके से डालकर चला लेंगे। देखिए, चिप्स उबालने के लिए हमेशा इतना पानी डालें कि चिप्स हमारी सारे पानी में डूब जाए। तो चिप्स एक साथ सीझेगी। और इस तरीके से बीच में हल्के हाथों से ज़रूर चलाएँ। ऊपर वाला नीचे और नीचे वाला ऊपर आ जाए। देखिए, चिप्स हमारी सीज गई है। देखने में ट्रांसपेरेंट जैसा लग रहा है। आप चेक कर लेंगे कि चिप्स हमारी सीझी है कि नहीं। देखिए, इस तरीके से तोड़कर। देखिए, कितना आसानी से टूट गई है। अब चिप्स को निकाल लेंगे। चिप्स परफेक्ट बना है कि नहीं, इसी तरीके से चेक करिएगा। अगर हल्का कच्चा चिप्स रहेगा तो कड़क बनेगी। और इस तरीके से सीझी हुई रहेगी तो एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। देखिए, सारे चिप्स को निकाल लिए हैं। चिप्स हमारी ठंडा हो गई है। सारे चिप्स को इसी तरीके से बना लिए थे। अब चिप्स को ऊपर फैला देंगे छत पर धूप में। चिप्स को एक एक करके ही फैलाइएगा कि चिप्स टूटे नहीं। चिप्स को फैलाने के लिए कपड़ा भी ले सकते हैं। मेरे पास पन्नी पड़ी हुई थी तो पन्नी ही ले लिए हैं, पन्नी पर ही फैला दिए हैं। देखिए सारे चिप्स को इसी तरीके से फैला लिए हैं पन्नी पर। अभी का धूप तेज़ है तो एक दिन में ही चिप्स हमारी सूख कर तैयार हो जाएगी। देखिए चिप्स हमारी सूख कर तैयार हो गई है। देखिए कितना बढ़िया चिप्स बनी है। एकदम जूम कर कर दिखा रहे हूँ कितना सफ़ेद सफ़ेद चिप्स बनकर तैयार हुई है। चार किलो आलू से इतना चिप्स बनकर तैयार हो गई है। चलिए आपको चिप्स तलकर भी बताते हैं। पहले से ही कढ़ाई में तेल गरम थी। देखिए इस तरीके से चिप्स को डाल दिए हैं। देखिए कितना सफ़ेद चिप्स बनकर तैयार हुई है। अगर वीडियो हमारी थोड़ी सी भी पसंद आए फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। जितना चिप्स आपको खाना है उसे अनुसार से चिप्स को तल लें। मुझे भी बहुत ही चिप्स खाना पसंद है। मेरी मम्मी हमेशा चिप्स बना के देती थी। देखिए कितना सफ़ेद चिप्स बनकर तैयार हुई है। आपको देखकर ही लग रहा होगा कि कितना परफेक्ट बनी है, कितना नरम सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है।